सब्सक्राइब देखो 63 प्लस 27 होता है 90 इसका मतलब या तो आप 63 को 90-27 लिखते होगे या 27 को 90-63 लिखते होगे जब इस टैप के questions होते हैं जिसमें complementary angles होते हैं मीनस सम 90 इगरी होता है आपको इस तरह करना है अब देखो sin square 63 को आप लिखते हो 20-90-27 डेगरी आप इदर 63 लिखोगे तो इसको लिखना sin square 90-63 कुछ भी कर सकते हो दोनों में से इसको as it is लिखलो एक को change करना है एक को as it is लिखना है अब 17 plus 73 डिगरी भी 90 होता है तो इधर भी cos square आप लिखलो 90-73 क्योंकि 90-73 17 आएगा इसका मतलब आप लिख सकते हो इसको as it is लिखलो एक को ही change करना है अब sin square 90-27 होता है cos square 90-theta sin 90-theta होता है cos theta तो sin square 90-theta होता है cos square theta theta 27 है ना 90 के साद जो होता है वो theta होता है cos square theta आगया इधर sin square 27 इधर cos 90-theta होता है sin theta तो cos square 90-theta हो जाएगा sin square theta तो इधर आजेगा sin square 73 degree plus cos square 73 degree अब आपको बता होगा sin square theta plus cos square theta जब theta same है तो वो 1 होता है तो यह भी 1 हो गया same है यह भी 1 हो गया 1 over 1 बन आगया तो first part का answer है 1 अब second part देखो 25 और 65 भी complementary angle इनका sum भी 90 है तो एक इसमे भी change कर लो 25 को लिख लो 90-65 degree और इसको as it is रखो अगर इसको as it is रखना तो इसको लिख लेते 90-25 सेम चीज यह आती answer same है ऐसे इसको change कर लो इसको लिख लो cos क्योंकि 25 plus 65 अगे 90 होता है तो इसको लिख लो 90-65 क्योंकि 90-65 25 भी आता है इसको as it is लिख लो अब देखो साइन 90-65 साइन 90-65 होता है कोस थिटा तो कोस थिटा 65 यह दर 65 आजेगा और अब कोस 65 है वो as it is लिख लेंगे अब कोस 90-65 होता है साइन थिटा थिटा 65 है तो साइन 65 डिगरी आजेगे और यह ऒला साइन 65 as it is लिख लेंगे अब कोस 65 इन्टो कास 65 आजेगा कोस स्कोए 65 डिगरी फ्लस Сाइन 65 इनु साइन 65 अजेगा साइन स्कोए 65 डिगरी आगें साइन स्कोय थिटा प्लस कोस को थिटा वन हथा तो यह दर बाना जेगा तो दोनों गांसा बाना थैंक यू